मेरे प्रिये भाई और बेनों, सुबह के समय चारों और से स्कूलों से एक जीत सुनने को मिलता है और वो गीत है हम होंगे कामयाब बहुत सुन्दर गीत है हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन ओ मेरा है विश्वास, पूरा है विश्वास, कि हम होंगे कामयाब एक दिन बहुत सुन्दर गीत है बच्चों को प्रोच साहित करने के लिए एक गीत गवाय जाता है बहुत सारे बच्चे पढ़ने में कमजोर होते हैं बार बार परिक्षाओं में फेल हो जाते हैं इस गीत की दुआरा अध्यापक लोग ये उनको बताना चाहते हैं कि बिटा एक दिन तू जीतेगा प्रोच साहित करने के लिए ठीक इसी तरह एक बहुत सुन्दर दिश्य हमें एज़कियल नभी के ग्रंधे की अध्याए 37 में पढ़ने को मिलता है एज़कियल उस समय का नभी है जब बाबुल के राजा ने यहुदा पर आकरमन किया यरुसलेम पर आकरमन किया और यरुसलेम और आसपास से स्योगिय और स्वस्त लोगों को गुलाम बना कर अपने देश में ले गया पूरे युदा के लोग मातम मना ले लगे उदास होगे निराश होगे उन्होंने का कि हमारा विनाश होगया हम इनश्ट होगे ऐसे में प्रभी इश्वर एजेकेल नभी को एक सुन्दर द्रिश्चे दिखाते हैं क्या है वचन में क्या लिखा हुआ है प्रभु का हाथ मुझ पर पड़ा और प्रभु के आत्मा ने मुझे ले जाकर एक घाटी में उतार दिया जो हड्यों से बरी भी थी उसने मुझे उनके भी चारोर घुमाया वे हड्यां बड़ी संख्या में घाटी के धरातल पर पड़ी वी थी और एकदम सुक गई थी उसने मुझे कहा मानव पुत्र क्या इन हड्यों में फिर जीवन ना सकता है मैंने उतर दिया प्रभु इश्वर तू ही जनता है प्रभु ने एज़ेकेल नभी को एक ऐसे घाटी में घुमाया जो हड्यों से भरी भी थी वचन में आपने सुना कि वे हड्यां पूरी तरह से सुक गई थी चारोर चितराई गई थी प्रभु ने एज़ेकेल से सवाल किया बोल कि इन हड्यों में जाना सकती है इन हड्यों में जाना सकती है आप और मैं होते कमलू क्या कहते हैं बिल्कुल नहीं लेकिन एज़ेकेल के अंदर तोरी से उमी थी उसने का प्रभू तू जानता है तो प्रभु ने आगे क्या कहा प्रभु ने कहा इन हड्यों से भविश्य वानी करो इन से ये कहो सुखी हड्यों प्रभु की वानी सुनो प्रभी इश्वर इन हड्यों से कहता है मैं तुम में प्राण डालूँगा और तुम जिलित हो जाओगी मैं तुम पर सनाईवें लगाऊंगा तुम में मांस बरूँगा तुम पर चम्रा चाहूंगा तुम में प्रान डालूँगा और तुम जीवित हो जाओगी और तुम जानोगी कि मैं प्रभू हूँ आगे लिखा हुआ है एजिकल कहता है मैंने उसके आदेश अनुसार भविश्यवाने की और उनमें प्रान आए वे पुनर जीवित होकर अपने पैरों पर खड़ी हो गई वा एक विशाल बहुत संखेक सेना थी प्रभु ने सूकी हड़ियों से एक विशाल बहुत संखेक सेना बनाई हमने हाल में प्रभी यशू के पुनरूतान का परव मनाया प्रभी यशू के पुनरूतान का परव सकारातमकता का परव है Easter is a feast of positivity सकारातमकता का परव यही कारण है कि प्रभी यशू बार बार अपने शिश्यों को अपने दुख्भोग और मुर्ति और पुनुतान के बारे में बविश्यवानी सुनाई थी प्रभू ने का जी मैं मार डाला जाओंगा और मैं जी उठूंगा शिश्यों ने पुनरजी भी तेसु पर विश्वास ने किया जब भी प्रभू ने दर्शन दिया उनके अंदर शक था संदे था क्यों क्योंकि विश्वास ने कर पाते थे कि एक विंसान जिसके साथ ऐसा बरता हुआ जब इतनी बुई तरह से मारा गया था गारा गया था क्या वो कभी जिन्दा हो सकता है उनके अंदर ये नकारात्मक ता बरी भी थी इसलिए बे पुनर्जी भी थी इसुपर विश्वास करने में कमजोर थे पीछे थे इस दुनिया में बहुत सारी लोग नकारात्मक हैं Negat divul उनके मन में हमेशा नकारात्मक बाते होती है होगा की नहीं होगा नहीं होगा संभाव नहीं है यह हो ही नहीं सकता है मेरा पती इतने साल से शराप पी रहा है वो छोड़ी नहीं सकता है मैं इतने साल से बिमारों में सुस्वस्त होई नहीं सकता हूं मैं इतने साल से फेल हो रहा है मैं जीत नहीं सकता हूं उनके मन में बहुत जादा नकारात्मक तबरी विये उनके अंदर उमीदें बहुत कम है एक बहुत बड़ी समस्या है कई लोगों के लिए तिमत्य के नाम सन पालूस के दूसरे पत्र की अध्याई दोवा के आठ में पालूस केते हैं दावूद के वंश में उत्पन म्रतकों में से पुनरजीवित येसु मसी को बराबर याद रखो बचन का ख्याल करना पालूस केते हैं दावूद के वंश में उत्पन और म्रतकों में से पुनरजीवित येसु को बराबर याद रखो बहुत सारे मसीही और विश्वासी लोग येसु को याद करते हैं लेकिन कुरूस पर पड़े येसु को ज़दा याद करते हैं पालूस कहते हैं मृतकों में से पुनर जीवित येसु मसी को बराबर याद रखो ये याद रखो कि तुम्हारा प्रभू मरा और लेकिन उसके बाद तीसरे दिन महिमा के साथ जी उठा है पुनर जीवित येसु मसी को बराबर याद रखो और आज इस समय मैं आप से भी ये कहना चाहता हूँ कुरोस परम लोग बनन करते हैं वो काफी नहीं है पुनर जीवित येसु मसी को बराबर याद रखना येसु मरे येसु जी उठे यह उनके समाचार के अध्याए सौला वाक्या तैंटिसमी प्रभी येसु कहते हैं धारस रखो मैंने संसार पर विजय पाई है वो सुन्दर वचन धारस रखो मैंने संसार पर विजय पाई है अपने दिल को छोटा मत बनाओ अपने मन को छोटा मत बनाओ धारस रखो धायरवान बनो क्योंकि मैंने संसार पर विजय पाई है I have overcome the world मैंने संसार पर विजय पाई है इसलिए तुम भी सकार आत्मक बनो हम पाते ही लोहयोहन के स्वमाचार के अध्याई 11 में प्रभी येसू लाजरुस के कबरे के सामने खड़े थी लाजरुस मर गया और चौथा दिन था आज येसू लाजरुस के कबरे के सामने कड़े थी येसू ने लोगों से कहा कि कबरे के सामने जो पत्थर रखाओ उसको अटाओ उस जमाने में गुफाओं में लाज रखी जाती थी तो गुफा के सामने जो पत्थर था उसको अटाओ मार्था ने येसू से कहा कि प्रभु आचवता देने दुरगंद आएगी येशु भी खड़े हैं मार्था भी खड़ी है मार्था को उस कबर के अंदर सड़ावया लाजरु दिखाई देता है उसका सड़ावया शरीर दिखाई देता है लेकिन येशु एक जिन्दे लाजरु उसको देखते हैं येशु सकारात मक्त थे मार्था नकारात मक्त थी येशु में सकारात मक्त थी लेकिन मार्था में नकारात मक्त थी इस्यास नभी अध्याई 43 वाकि उन्नेस में यही बात बोली जाती है प्रभु कियते हैं मैं एक नया कारी करने जा रहा हूं क्या तुम उसे नहीं देखते हैं इब्राइन के पत्र के अध्याई 11 वाकिये एक में लिखा हुआ है विश्वास उन बातों की स्थिर प्रतिक्षा है जिनकी हम आशा करते हैं और उन वस्तुओं के अस्तित के बारे में द्रड़ धारना है जिसे हम नहीं देखते ही यानि विश्वास का एक दूसरा नाम है सकारात्मक्ता अनदर वेड फर फेइट इस पॉजिटिविटी जिसके अंदर विश्वास रहता है वो सकारात्मक्त रहता है उसके अंदर उमीदे रहती है मार्था के अंदर उमीद नहीं थी लेकिन येसु के अंदर उमीद थी कि वो जिन्दा हो सकता है येसु सकारात्मक्ते अमें नर्गमन गंद के अधियाई 14 में पढ़ने को मिलता है मुसा के नितरतों में इसराइली लोग मिस्र देश की गुलामी से बच कर भाग रहे थी बच कर भाग रहे थे और ये लाल समुद्र के पास पहुंच गए लाल समुद्र उनके लिए ये इश्वर के द्वारा दो भागों में विभाजित किया गया वे आगे बढ़ रहे थे तब तक उन्होंने देखा कि मिसर का राजा फिरावन अपनी सेना के साथ उनका पीछा कर रहा है इस्राइली लोग घबरागे मुसा से कहने लगे क्या तुम हमें इस लाल समुदर के तड़ पर और उस समुदर में मरने के लिए ले आए देखो फरावन आ रहा है इस्राइली उनके अंदर नकार आत्मक्ता बरिवी थी मुसा ने का डरो मत बेरो मत बनो धैरे बनाए रखो तुम्हारा प्रभू तुम्हारी और से लड़ेगा और ऐसा ही प्रभू ने किया इस्राइली नोगला समुदर पार गिये जब फरावन और उसके गुड़सवार और उसकी सेना जब समुदर में गुज गए प्रभू ने समुदर के पानी को फिर एक बार रेक किया और वे सभी पानी में डूब गए एक तरफ इस्राइली लोग जो नकारात्मक थे लेकिन दूसरे तरफ मुसा जिसके अंदर विश्वास भरा हुआ था और वे सकारात्मक था पुनुर्थान का पर्व हमें सकारात्मक बनने के लिए सिखाता है इस दुनिया में कई लोग हारने से पहले ही हार चुके हैं लेकिन जिनके अंदर विश्वास से उम्मिदें हैं सकारात्मक है वे हारते नहीं हैं 2010 में डेक्षिन अमरिका के चीली नमक देश में एक दुरगतना हुई दुरगतना क्या थी एक बहुत बड़ा खान था ख़दान था 2000 फूट की नीचे के नीचे लोग काम कर रहे थे 2000 फूट है बहूत गहराई होती है नीचे लोग खान में काम कर रहे थे, खदान में काम कर रहे थे, अचानक एक बहुत बड़ी चटान सरक कर उस खान को बंद कर दिया, वो खदान दुनिया से अलग हो गया है, लोगों ने सुचा कि सबी लोग मर गया हूंगे, और कुछ दिनों में एक ड्रिल, एक बोरिंग मेशीन बेचा गया, यह पता लगाने के लिए कि लोग जिन्दा हैं कि मर गये हैं, जब मेशीन नीचे गई और उसके बाद उपर आई तो उसके नुक पर एक कागज का टुकड़ा मिला जिस पर लिखा हुआ था, हम सभी लोग स बचाने में बहुत समय लगा, क्या हुआ था, उनमें एक वेक्ती था जिसके अंदर बहुत जबरदस्त विश्वास था, वो येशु पर विश्वास करने वाला येशु और विश्वास ही वेक्ती था, उसने लोगों से का देखे आप घबराईए मत, हम लोग पूरा पानी नहीं पिएंगे, थोड़ा थोड़ा पानी पिएंगे, बचा बचा कर पानी पिएंगे जिन्दा रहने के लिए, और हमारे पास जितना बोजने थोड़ा थोड़ा खाते रहेंगे, इतना ही नहीं उस वेक्ती ने विश्वास के द्वारा उन लोगों के अंदर मनोबल बहा उनके अंदर जिस तरह गुबारे के अंदर हवा भरी जाती है उसी तरह से उनके अंदर विश्वास भरोसा और आशा भर के रखा जब तक कि कई देशों की मदद से एक कैपसूल जैसी चीज बनाए गई जिसके अंदर एक एक व्यक्ति को लाया जा सकता तो उपर ऑक्सिजन सब फिक्स कर गई काफी समय लगा एक एक कर गई बाहर लाने में तब तक उस व्यक्ति ने जिसके अंदर विश्वास था उन सब के अंदर सकारात्मक्ता भर के रखा उमीद भर के रखा उमीद भर कर रखा सकारात्मक्ता भर कर रखा प्रवेशु का पुनुथान का परव वस्तों में सकारात्मक्ता का परव है कबर में रखा गया इतने बुरी तरज से प्रभू मार डाले गये उनका शरीर चकना चूर हो गया लेकिन ये सुपुनर जीवित हुए साकारात्मक्ता का पर्व है ये देखने को मिला है एक प्रकार के अधियन का ये निचोड भी है कि कई लोग कई रोगी जिनके अंदर इच्छा शक्ती ज़्यादा है कई रोगी जिनके अंदर इच्छा शक्ती ज़्यादा है विश्वास ज़्यादा है उमीद ज़्यादा है आशा ज़्यादा है सकारात्मक है वे लोग बिमारी से बाहर आ जाते हैं असानी से लेकिन कई लोग जल्दी मर जाते हैं क्योंकि उनके अंदर जीने की इच्छा नहीं है इच्छा शक्ती नहीं है घबराई हुए हैं निराश हैं उदास हैं बहुत जल्दी मर जाते हैं तो हमारे अंदर जब सकारा अत्मकता रहेगी इच्छा शक्ती रहेगी मनोबल रहेगा उम्मीद रहेगी आशा रहेगी तो बिमारियों से हमें छुटकारा भी जल्दी मिल जाता है हम पुनर जीवित येशु के शिष्य हैं हम पुनर जीवित येशु के लोग हैं हम हारने वाले नहीं हैं हम हारने वाले नहीं हम जीतने वाले हैं येशु नहीं हारे नहीं कभी हार सकते हैं येशु जीते हैं और येशु पर विश्वास करने वाले भी कभी हारते नहीं बल्कि जीते हैं याकुब के पत्र की अध्या एक वाकिय छे और साथ में बहुत सुन्दर वचन है याकुब कहते हैं विश्वास के साथ बिना संदे के प्रार्तना करने चाहिए क्योंकि जो संदे करता है वो समुद्र की लहरों की तरह है जो हवा में इधर उधर उच्छाली जाती है जो संदे करता है वो समुद्र की लहरों की तरह जो इधर उधर उच्छाली जाती है ऐसे लोग कभी है ना सोचें कि इश्वर से उनको कुछ मिलेगा ये सुपर विश्वास करने वाले संदे करने वाले नहीं होते हैं वे सदा सकाराद मग होते हैं उनके अंदर बराबर उम्मीद बनी रहती है मतिक ये सुपर माचार की अध्याई चौदव में हम जानते हैं बड़े सबेरे जब अंदेरे था ये सुपानी पर चल कर आए अपनी शिशों को बचाने के लिए क्योंकि शिशे प्रतिकूल हवा से लड़ रहे थे सारे शिशे गवरागे चिलाने लगे भूत भूत प्रभु ने का डरो नहीं मैं हूँ पेत्रुस ने का प्रभु ये दिया आप हैं तो मुझे आदेश दीजिए कि मैं पानी पर चलूँ प्रभु ने का हाँ आजाओ पेत्रुस पानी पर चलने लगा पेत्रुस पानी पर चलने लगा एक बहुत सुन्दर प्रतीक है हम विश्वासियों का जीवन हम मसीयों का जीवन एक तरह से पानी पर चलने की तरह है येशु पर दिश्टी लगाए हुए वो पानी पर चल रहा था एक विश्वासी की दिश्टी जब तक येशु पर लगी हुई है वो पानी पर चल पाएगा कटिन परिस्तुतियों में भी आगे बाता रहेगा लेकिन जो ही पेत्रूस चारूर देखने लगा वो डूबने लगा वो डूबने लगा जहां पर शक आ जाता संदे आ जाता वो डूबने लगता प्रभू ने पुछा कि अरे अल्पे विश्वासी तुमने संदे क्यों किया एक विश्वासी का जीवन एक मसी का जीवन संदे से बरा जीवन नहीं है बलकि उमीदों से बरा जीवन है सकारात्मक जीवन है मातिके स्वमाचार के अधिया केस वाकिय बाइस में प्रभू कियते है विश्वास के साथ जो प्रारतांगी जाती है सुनी जाती है मार्कुस के सुमाचार के अधियाए पांच की वो नारी जो रक्तसाव से पीडी थी बारज साथ से परेशान थी अमारी लिए एक बाउस्वंदर उदाहरन है मार्कुस लिखते हैं कि वाइदियों पर वाइदे बदलने से उसकी स्थिती और खराब हो गई और उसके पास कोई पैसा नहीं था सब कुछ समापत हो गया था यानि पूरी तरह से वो जिरो बन गई थी ऐसी परिस्थिती में उसके अंदर विश्वास जगता है उम्मी जगति आशा जगति है यदि मैं येसुन नाजरी के कपड़े के पले को छूलूंगी मैं चंगी हो जाओंगी उसका हृदे मन पूरी तरह सकारात्मक हो जाता है और ये सकारात्मक था उसे चंगा गर्ती है ये विश्वास ये उम्मीद उसको चंगा करती है और प्रभू कहते हैं कि तुम्हारे विश्वास ने तुम्हें चंगा किया है मेरे प्रीये भाई और बेनों अपने जीवन में कभी भी नगारातमत्त को आने मत दिजिए नेगेटिविटी को आने मत दिजिए उम्मीद को बनाए रखिए इबराहिम ने विश्वास की अससाल की उमर में भी 99 साल की उमर में भी ईश्वर ने कहा है पूरा करेगा ये पॉजिटिविटी ही विश्वास है ये सकारातमत्ता ही विश्वास है मारकु सद्याए 11 वक्य 24 अब जानते हैं ये प्रार्टना करते हैं समय विश्वास करो तुम्हें मिल-चुका है और वो तुम्हें दिया जाएगा पहले से ये सोचना पॉजिटिव सोचना सकारातमंक सोचना की मिल-चुका-प्रभयशो के पुन्रु 그냥तान केった के पर्वस्य हमें यह संदेश मिलता है सकारात्मक बनो नकारात्मक मत बनो उम्मीद बनाए रखो आशा बनाए रखो निराश मत हो देखो मैं मर गया था मैं जी गया हूँ अनंत काल तक जीवित रहूँगा प्रकाशना दियाए एक वाग्या ठारोनेश डरो मत आदी औरंत मैं हूँ मैं मर गया था देखो मैं अनंद काल तक जिवित रहूंगा येशु के पुनोथान का पर्व ये संदेश देता है वही संदेश अभी प्रतिध्वनित होता है सकारात्मक बनों हम होंगे कामियाब मैं हूंगा कामियाब एक पक्का विश्वास आज अपने मन में समय धारण की जिए आएम प्रार्थ न करें जाली पिता धन्यवाद देते हैं जिवन के वर्दान के लिए धन्यवाद देते हैं येशु के वर्दान के लिए धन्यवाद देते हैं एसु के द्वारा हमें उम्मीदें देने के लिए आशा देने के लिए एसु की मृत्य और पुनुर्थान के द्वारा तूने हमारे सामने आशा का द्वार गोल दिया है एशु के पुनुर्थान के द्वारतों ने हमें आवाज दी है सकारा अत्मक बनो देखो मैंने अपने पुत्र को जिलाया है मैं तुम्हें भी जिलाऊंगा तेरे वचन में लिखा हुआ है चाहे पहाद तर जाए पहाड या डावा डोल हो जाए कि तेरे प्रती मेरा प्रेम नहीं डलेगा और तेरे लिए मेरा शानती विधान डावा डोल नहीं होगा एद यालू पिता हम दूसरे प्रयार्त ना करते हैं प्रभी एसु के पुनुर्थान की विशेश योग्यता से हमारे मनों को पूरी तरस से आशावादी बनाईए हमारे मनों को शुद्र कीजिए पवित्र कीजिए शेटान हमारे मनों में हमेशा नकारात्मक्ता भरना चाता है निराशा भरना चाता है जिस तरह यूदस के मन में निराशा भरा ए प्रेमी पिता तेरे पुत्र येशु के पवित्र नाम पर उनके पुनुर्थान की योगता के दोर हम प्रार्थना करते हैं हमारे मनों को सकारात्मकता से भरिये हमें उम्मीदें दीजिये हमें विश्वास का बर्दान दीजिये और विश्वास और वरोसे के सारे अपने जीवन को सकारात्मक बनाने के लिक्रपा दिजिए धन्यवादी पिता धन्यवाद धन्यवादी पिता धन्यवाद धन्यवादी पिता धन्यवाद